जेहिंद, वेलकम टू विजयपाथ एजुकेशन पालूमपुर, आज हिमाचल परदेश में HP TET Arts का पेपर कंड़क्ट करवाया गया, HP Board School Education धरमशाला के द्वारा आज 13 जुलाई 2024 है, और आज साड़े 12 वजे तक ये पेपर HP Board School Education के द्वारा कंड़क्ट करवाया गया, तो मैं Psychology के सेक्षन की आंसर की के साथ मैं जो है वो आपसे जुड़ चुका हूँ, टोटल आप सब भी जानते हैं, 150 कोईशन टैट के पेपर में पूछे जाते हैं, और इसमें एक सेक्षन के 30 कोईशन जो है वो आते हैं, तो अब मैं Psychology के सेक्षन को कवर करूँगा, इसकी आं नॉर्मल लेवल का जो था वो पूछा गया था 25 प्लस question जो है वो बिलकुल आसान लेवल के जो थे वो पूछे गये थे repeated question थे देखिए जल्दी से एक वार questions को discuss कर लेते हैं इसकी answer की को सबसे पहला है Watson और Skinner ने मनोविज्ञान के किस उपगम में योगदान दिया है तो Skinner औ number 1 का option D जा right answer था नेक्स था मनोविज्ञान जो अभी प्रेणात्मक और समविगात्मक समस्याओं से पीडित व्यक्तियों के लिए कारे करते हैं उन्हें क्या कहा जाता यानि कि ऐसे psychologist के बारे में आपको पूछा गया था जो person that suffer from motivational and emotional problem तो ऐसे concept psychologist होते हैं जो जिन लोगों को motivation और emotions की problem होती है तो वो क्या करते हैं तो उनकी वो counseling करते हैं तो option number A जो था वो इस question का right answer यहाँ पे रहेगा next question था बिलकुल simple सा question पूछा गया था paid classes के जो student थे उनको यह question कराया गया था V is equal to F into P into A यह equation जो है वो Kurt Levin के द्वारा जो थी वो दी गई थी उनके एक theory है वहाँ पर यह famous equation जो थी वो उनके द्वारा दी गई थी तो option number A जो था वो इसका बिलकुल right answer था next question है हम series A को यहाँ पे जो है वो discuss कर रहे हैं आप अपनी series के according जो है वो इसको check कर सकते है और दोनों एक ही conclusion के ओपर अगर आप पहुंचते हैं तो यह किस चीज का example जो है वो हो सकता है question 4th का option number A जो था वो बस्तु निस्टा objectivity इसका right answer था जब भी हम सभी का जो जैसे हम science का कोई experiment करते हैं हम एक ही conclusion के ओपर जब पहुंचते हैं उसको objectivity कहा जाता है option A जो था उसका right answer था next question था एक प्रियोग में एक स्वतंतर चर क्या होता है independent variable की बात की गई थी एक experiment में तो independent variable कौन सा होता है जो एक variable दूसरे को क्या करता है अफेक्ट करता है ठीक है एक variable जो है वो दूसरे को affect करता है option number C जो था वो इस question का right answer था next question है बिलकुल आसान सा question पूछा गया था bloom taxonomy में भी ये question काफी बार आता है cognitive, affective, psychomotor तीन domain होते है cognitive हमारे mind के साथ जुड़ता है हमारी intelligence के साथ जुड़ता है तो option number A जो था वो इसका right answer यहां पर रहेगा काफी बार यह हमने classes में किया है next question था development is influenced by an interplay of तो किस बज़ा से विकास जो है वो प्रभावित होता है विकास की एनी कौन सी ऐसी क्रियर जिससे यह प्रभ प्रभावित होता तो option number D यहां पर जितने भी यहां पर दिये गए है all of these यह सभी जो है वो इसके right answer यहां पर रहेंगे next है यह आपका जीन पर आजे की theory से पूछा गया है most important topic रहता है sensory motor की age कितनी होती है 0 से लेके 2 साल option number A इसका right answer है बिलकुल असा question पूछा गया था next question प क्या था वो आपको यहां पर है बताना था तो Ericsson की 8 stages जो थी वो हमने पड़ी थी ठीक है और Ericsson के साथ साथ जो गयने थे उन्होंने भी एक theory दी थी बट option नहीं था तो Ericsson को जो है वो हम यहां पर बिलकुल right answer जो है वो चूज करेंगे option B इसका right answer रहेगा next question है question 10 था the process of intercorporating new experience into exist schemas is known as यह जीन प्याजे की theory से पूछा गया है कि जब नए अनुभवों को पहले से विद्यमान schema में जब हम उसको interpret करते हैं उसको connect करते हैं उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है तो assimilation कहा जाता है पुरानी प्रक्रिया से नई प्रक्रिया को जब जोड़ा जाता है assimilation कहते है option B जीन प्याजे से question पूछा गया था option B is the right answer बिल्कुल हवा लेवल का question है IQ का formula क्या है यह question आपको आना चाहिए English में ही यहाँ पर दिया गया था MA का मतलब होता है mental age and CA का मतलब होता है chronological age तो option number A जो था वो उसका right answer था बिल्कुल easy question था यह पूछा गया next gasalt principle हमने काफी बार पड़ा है paid glasses में हर बार यह करवाया गया है कि जो gasalt का सिध्धात है जिसमें जो gasalt में जो theory थी जिसमें chimpanzee का use किया गया था सुल्तान का तो उसने हमेशा निकटता के सिध्धात के उपर कारी किया था principle of proximity तो option number B जो है वो यहां पे इस question का बिल्कुल सही answer रहेगा next question है question number 13 the process by which we recognize and interpret sensory information तो उसको क्या कहा जाता है तो sensory information को क्या कहते है हम perceptions कहते है 13 का जो है वो option number B इस question का right answer रहेगा next question है 14 देखे direct question पूछा गया था classical conditioning theory किस ने दी है जहां पे dogs का experiment किया गया था तो Pavlov के द्वारा जो है वो यह theory दी गई थी dog की theory या classical conditioning की theory Pavlov के द्वारा दी गई थी next है Harvard Gardner का सिधांत जो है उसे किस नाम से जाना जाता है पहले जो question थे उसमें इस तरीके से पूछा गया था जैसे कि two factor theory किस ने दी है one factor theory multiple factor theory किस ने दी है लेकिन अब कुछ indirect method से पूछा गया है यहां पे कि Harvard Gardner की theory का नाम क्या है तो वो नाम से ही पता चल रहा है यहां पे Harvard Gardner theory of intelligence की बात की गई तो आपने यहीं पे intelligence को tick कर देना था theory of multiple intelligence option number B जो है वो इस question का right answer था बिलकुर direct question था next था the test which contain a number of wooden block तो ऐसा test जिसमें number of wooden block का use किया जाता है उसे क्या कहते है उसे coal block design test कहा जाता है तो 16th का option number A जो है उसका right answer रहेगा next question है dash refers to an individual underlying potential for acquiring skill जो एक व्यक्ति द्वारा कोशल अर्जन करने की संभाबना या संभाब व्यक्ता को जो है दर्शाता है उसे क्या कहते हैं तो जो skills के साथ जुड़ा हुआ होता है उसे हम क्या कहते हैं तो यहाँ पर 17 का answer aptitude आएगा option number C aptitude आप ध्यान रखेंगे skill के साथ जुड़ा है और attitude हमारी thinking के साथ जुड़ा है दो शब्द है aptitude and attitude दोनों में difference होता है एक व्यक्ति के रूप में हम हमेशा अपने बारे में कुछ निर्णे लेते हैं उसे हम क्या कहते हैं जब अपने बारे में हमेशा हम निर्णे लेते हैं judgment की जाती है तो उसे कहा जाता है आतम सम्मानिय self-esteem option B इस question का right answer रहेगा next question है who created the thematic appreciation test paid classes में काफी बारी question कराया गया है Morgan और मुर्रे के द्वारा ये test जो था वो दिया गया था option A इस question का right answer है next विल्कुल हवा लेबल का question है 16 PF scale जो है वो किसने दी है तो cattle के द्वारा दी गई है option C इस का right answer है next individual psychology was given by which psychologist तो individual व्यक्तिगत मनोविज्यान जो है वो किसके द्वारा दिया गया है ये अल्फ्रेड एल्डर के द्वारा दिया गया है option number D जो है उसका right answer था next question है according to id, ego and super ego ये concept किसका है ये segment fried का है ये segment fried का है काफी वार paper में पूछा जाता है difference भी कई वारा आजाता है इसका बिल्कुल simple सा question है next question था which theory was developed by Karl Jung Karl Jung के द्वारा कौन सी theory जो थी वो दी गई थी तो इसमें option number B analytical psychology or visualization आत्मक मनोविज्यान option B जो था वो इसका right answer था ये theory Karl Jung के द्वारा दी गई थी next था इसमें statement based question जो थे वो काफी पूछे गए थे as compared to या other जो भी exam LT का हुआ भी उसमें उतने statement based question नहीं थे लेकिन आज के paper में लगभग 4-5 question statement based पूछे गए थे निशा shows aggression most of the time in her classroom, often calls her classmate aggressive यानि कि निशा जो अपनी class में हमेशा गुसा करती है aggressive nature रहते है तो इसके जो दोस्त हैं वो भी क्या कहते हैं कि यह कैसी है यह हमेशा गुसा करती है तो identify the defense mechanism जो था वो आपको यहां पर बताना था तो यहां पर इस question का जो right answer रहेगा वो है projection option number C projection is the right answer next फिर से statement based question था रिया जो है वो एक counselor है and she has the ability to reflect the client say and feel using the different word उसको क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है पैराफ्रेसिंग option number D जो था वो इसका right answer था इस question का अगर आप net के उपर search करेंगे कहीं पर communication दिया है कहीं पर decoding दिया है लेकिन ध्यान रखेंगे पूरा same to same question जो था वो आपकी books के उपर already जो है वो दिया है अरिहंत की book में यह आपको जो है वो easily मिल जाएगा यह question यह पैनफुल consequence तो उसे हम क्या कहते हैं तो 26 का यहां पर option number C रहेगा विरुची चिकितसा अवर्जन थेरपी जो है वो से कहा जाता है 26 का option C इसका right answer है next question रहुल को चीख ने चिलाने के आदा था उसके माता-पिता ने निर्ने लिए कि जब भी वो चिलाए तो उसे भोजन जो जो है वो इसका यहां पर right answer रहेगा ठीक है next question है which technique used to treat phobia तो देखी phobia का मतलब होता है किसी चीज़ का डर ठीक है तो डर जब किसी चीज़ का हो तो उसको हम किस से ठीक कर सकते हैं अगर किसी चीज़ का डर अगर हमारे मन के अंदर बैठ जाता है तो हमारी mind को ही change किया जात यहां पर none of these basically आना था हमारे cognitive behavior जो therapy है उससे उस technique से phobia को जो है ठीक किया जाता है none of these इसका right answer है next है the logical process by which general principles are infected from particular intenses called उसे क्या कहा जाता है उसे जो है वो हम detective reasoning कहते है option is the right answer ठीक है जी next question है यहां पर last question psychology के section का 30 memory process in which newly learned information prevent retrieval of previously stored similar material is cold उसे हम क्या कहते है उसे हम कहते है retroactive interference पूर्व लक्षी अबरोध option number B जो है वो यहां पर इसका right answer था तो जो भी हमने यहां पर classes विजेपाथ education के द्वारा provide करवाई गी थी हमारे paid student के लिए and जो भी YouTube के उपर classes थी उसमें से लगभग 25 plus question जो है वो हमारे डिटो हमारे ही वहां पर पढ़ाय में से जो है वो आपके लिए जो है वो इस exam में पूछे गए हैं I hope आपका paper जो है वो काफी अच्छा गया हो जल्दी ही GK के section की answer की मैं upload कर दूँगा तो एक वार comment आप जरूर कीजिए कि कितने question आपके यहां पर सही रहते हैं ठीक है ओके thank you